So hello everyone, once again very welcome back to all JEE aspirants, once again very welcome back to a new video. So finally year JEE mains 2024 first attempt का फाइनली सारा डेट का एग्जाम ओवर हो चुका है, यानी कि First Attempt पूरा अच्छे तरीके से कंप्लीट हो चुका है, है ना। 29 जनवरी का आपका 27 का 29 जनवरी का हो गया, 30, 31 एंड 1 फरवरी का सारा पेपर ओवर हो चुका है। तो सबसे बिगेस्ट डाउट यार यही बना हुआ कि आखिरकार हमारा First Attempt का जो है कट ऑफ कितना जा रहा होगा। भैया हमारा 27 जनवरी को शिफ्ट 1 को पेपर हुआ था, हमारा कट ऑफ कितना जाएगा, है ना। 27 जनवरी को किसी स्टूडेंट का शिफ्ट 2 को होगा, 29 को शिफ्ट 1 शिफ्ट 2 का कट ऑफ क्या जाएगा, 30 का शिफ्ट 1 शिफ्ट 2 का कट ऑफ क्या जाएगा, है ना। तो सभी डेट का यार हर एक डेट वाइज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप सभी का कट ऑफ क्या जाएगा, क्योंकि यार हर एक दिन का जो डिफिकल्टी लेवल पेपर का डिफरेंट डिफरेंट था, तो कट ऑफ भी वेरी करेगा हर एक दिन का, है ना। तो पूरा First Attempt का हर एक दिन का जो मैं कट ऑफ बताने वाला हूँ। तो चलो फाइनली वीडियो को स्टार्ट देख सकते हो। Cut off all shift BTech 27, 29, 30, 31, 1 February, shift 1 and shift 2 दोनों का बात करने वाले हैं। First Attempt कंप्लीट जो है फाइनली आपको हो चुका है। इससे पहले चैनल पे आप लोग नए हो, चैनल को मेक श्योर सब्सक्राइब कर देना एंड टेलीग्राम में भी आप लोग ज्वाइन कर जाना, क्योंकि मेरे तरफ से जितने भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स बनाए जा रहे होते हैं वो सारा इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो आपको मिलता रहेगा ना। सो, इससे पहले सबसे बिगेस्ट अनाउंसमेंट उन सभी स्टूडेंट के लिए जो कि अपना First Attempt में उतना अच्छा नहीं कर पाए एंड अब यार चाहते हो कि टारगेट आपका जो है सेकेंड Attempt का एग्जाम है, प्रिपरेशन उतना अच्छा First Attempt में नहीं हो पाया है एंड अब जो है चाहते हो कि आपका बहुत ही अच्छा स्कोर सेकेंड Attempt में आए एंड जिसके बेसिस पे आपका बहुत ही अच्छा मार्क्स बनेगा, जिसके बेसिस पे आपका अच्छा परसेंटाइल बनेगा एंड उसी बेसिस पे परसेंटाइल के बेसिस पे ही आपका ऑल इंडिया रैंक हो गया, कैटेगरी रैंक हो गया, ये सारी चीज़ें बन रही होती है। एंड ईयर अगर जो आपका अच्छा आएगा तभी जो आपका सपना है कि IIT NIT से बीटेक कंप्लीट करना, एक टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज से बीटेक कंप्लीट करना, वो यार सपना आपका जो है साकार हो रहा होगा, है ना। सो इन सभी चीज़ों के लिए मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा जो कि यार physics wallah की तरफ से यार दो न्यू बैचेज जो है लॉन्च किए गए हैं। सबसे पहले यार एक जो है JEE Ultimate Crash Course, ये उन सभी स्टूडेंट के लिए है जो कि JEE mains 2024 को अब सेकेंड Attempt के लिए टारगेट करने वाले हैं। एंड एक यार दूसरा बैच जो कि Varun JEE Advanced, जो कि यार 499 एंड 1499 जो है, ये दोनों बैच का डिफरेंट डिफरेंट प्राइस रखा गया है। इन सभी बैचेज में आपको यार क्या मिल रहा होगा, इंडिया के टॉप एजुकेटर जो कि यार मल्टीपल बहुत सारे top educator all India rank 100 में, ऑल इंडिया रैंक 10 के अंडर भी जेईई एस्पिरेंट्स को पढ़ा चुके हैं, वो सारे टॉप एजुकेटर जो है आपको पढ़ा रहे होंगे। क्लासेस विल बी 6 दिन आपका क्लास होगा एक सप्ताह में, 3 रिकॉर्डेड लेक्चर्स पर डे आपके कराए जा रहे होंगे। Daily practice problems with their video solution, यानी कि क्वेश्चंस के साथ साथ आपको वीडियो का सॉल्यूशन भी मिल रहा होगा। PDF notes of each classes, सभी क्लासेस का पीडीएफ नोट भी आपको मिल रहा होगा। अगर जो आप लोग नोट्स ये सब नहीं बना पाते हो तो पीडीएफ नोट्स ये सब मिल जाएगा, जो कि PW के ऐप पे वहाँ पे अवेलेबल रहेगा ना। Schedule test will be held according to the planner, यानी कि जैसे जैसे यार आपका सेकेंड Attempt का एग्जाम नजदीक आता जाएगा, आपका जो है शेड्यूल प्लानर के बेसिस पे आपका जो है जो कि शेड्यूल टेस्ट है वो भी आपको टेस्ट भी लिए जा रहे होंगे। इसके साथ साथ यार बुक्स ये सभी परचेस कर सकते हो। You can also JEE books available on PW के स्टोर पे जो आपको मिल जाएगा। Consist of previous last 5 year का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो सभी बैचेज का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप लोग यार मेक श्योर मेरा कोड यूज करना SONU, ताकि आपको और भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल पाएगा, है ना। ऑलरेडी यार देख सकते हो आपका JEE mains यानी कि JEE mains का प्रिपरेशन करना चाहते हो 1499 बहुत ही कम प्राइस है। एंड JEE advanced के लिए तो और भी बहुत ही कम प्राइस 499।
लेकिन आपको और भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको सिर्फ कोड यूज करना है SONU, आप लोग बैच में इनरोल करते टाइम मेरा कोड यूज कर लेना ताकि आपको एक्स्ट्रा जो है डिस्काउंट ये सब मिल पाएगा, है ना। सो यार सबसे पहले आपका First Attempt JEE mains 2024 का First Attempt का सारा जो है डेटा यहाँ पे मैंने नोट डाउन किया हुआ है। 27 जनवरी शिफ्ट 1 का हो गया, मॉडरेट था। सबसे पहले यार डिफिकल्टी लेवल की अगर जो बात करें, उसके बाद फिर कट ऑफ, ये तो खैर मतलब कि बहुत सारी चीज़ों में आपको पूरा अच्छे से वीडियो को एक्सप्लेन करूंगा ना, तभी आपको समझ में आएगा कि हाँ भैया आपने ऐसे ही यहाँ पे कट ऑफ क्यों इस तरीके से लिख दिया है, इसका कोई क्या प्रूफ है या फिर क्या कुछ मतलब कि इसका आ, कुछ लॉजिक भी बनता है नहीं बनता है ना। तो यार सारी चीज़ें मैं डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले यार पेपर का डिफिकल्टी लेवल की बात करें, 27 जनवरी शिफ्ट 1 के यार पेपर की अगर जो बात करें ना, 27 जनवरी शिफ्ट 1 का पेपर आपका मैथ का मॉडरेट, जो कि यार हर एक हर एक साल का यही देखा जाता है। मैथ का पेपर मतलब मीडियम कितना भी इजी टू इजी इजी रहेगा ना, तो पर भी आपका मॉडरेट डिफिकल्टी लेवल रहेगा ही रहेगा, है ना। फिजिक्स की बात करें, 27 जनवरी शिफ्ट 1 का इजी पेपर आया था, केमिस्ट्री का भी इजी। 27 जनवरी शिफ्ट 2 का बात करें, मैथ का paper moderate, easy to moderate, physics का पेपर यार थोड़ा सा इजी से इजी टू मॉडरेट कर दिया गया था शिफ्ट 2 में, है ना। लेकिन केमिस्ट्री में यार इजी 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 देख सकते हो यार, सारे शिफ्ट में आपका इजी खाली बस है। 31 जनवरी का शिफ्ट 1 का जो पेपर है ना, वो आपका इजी टू मॉडरेट आपका आया था केमिस्ट्री का पेपर, जो कि यार ऐसा माना जा रहा है कि सबसे सबसे डिफिकल्ट जो मोस्ट डिफिकल्ट पेपर अगर जो बात करें तो 31 जनवरी शिफ्ट 2 को ही सबसे ज़्यादा टफेस्ट शिफ्ट माना जा रहा है ना। टफ मैथ का पेपर टफ आया था एंड उसके बाद साथ साथ जो है फिजिक्स का भी देख सकते हो मॉडरेट पेपर आया था एंड केमिस्ट्री का भी इजी टू मॉडरेट, इसीलिए जो है इसका जो है सबसे ज़्यादा हाईएस्ट टफ टफेस्ट पेपर जो है 31 जनवरी शिफ्ट 1 का ही आया था, जिसका कि यार आपका जो कट ऑफ लो जा रहा होगा। तो ये तो खैर हो गया डिफिकल्टी लेवल, है ना। अब यार आखिरकार मार्क्स के बारे में अगर जो बात करें कि मार्क्स के बारे में आखिरकार कैसे एग्जैक्ट हम लोगों ने यहाँ पे कैलकुलेशन किया, तो सबसे पहले यार देख सकते हो प्रीवियस ईयर का मैंने कट ऑफ्स का यहाँ पे यहाँ पे एज ए रेफरेंस लिया हुआ है ना। पिछले साल कैटेगरी वाइज जो है कट ऑफ 2022 की बात करें 88.41 परसेंटाइल गया हुआ था, 2023 की बात करें 90.77 परसेंटाइल गया हुआ था एंड उसी तरीके से सारे कैटेगरी वाइज का कट ऑफ ये सब देख सकते हो 2022 एंड 2023 का। वहीं पे बात करें 2024 का cut off for in general, यानी कि जनरल का मैं बात कर रहा हूँ, तो अगर जो है 91 टू 92 परसेंटाइल, यानी कि देख सकते हो 2022 में 88 से 90 परसेंटाइल गया हुआ था, 2023 में यार आपका मिनिमम 1 से 2 परसेंटाइल इंक्रीज करेगा ही। हर साल यार यही होता है कि 2 से 3 परसेंटाइल 1 परसेंटाइल इंक्रीज कर ही रहा है ना। इस बार यार नंबर ऑफ स्टूडेंट भी ज़्यादा इंक्रीज हुए हैं ना, तो इसका फैक्टर ये सब डिपेंड करेगा। 2024 में 91 टू 92 परसेंटाइल आपका कट ऑफ जा रहा होगा, लेकिन 91 टू 92 परसेंटाइल कट ऑफ जा रहा होगा तो 91 परसेंटाइल पे आखिरकार कितने मार्क्स पे 91 परसेंटाइल बनता है, कितने मार्क्स पे आखिरकार 92 परसेंटाइल बनता है, तभी तो हमें पता चल पाएगा कि हाँ कि हाँ इतने मार्क्स पे जो है हमारा कट ऑफ क्लियर हो जाएगा, क्योंकि परसेंटाइल 91 टू 92 परसेंटाइल पे कट ऑफ क्लियर होगा, है ना। तो मार्क्स को यार कैलकुलेशन करने के लिए यहाँ पे मैंने एज ए जो रेफरेंस लिया हुआ है वो फाइनली 2022 एंड 2023 का ही लिया हुआ है ना। यहाँ पे देख सकते हो 2022 में 91 टू 92 परसेंटाइल ना First Attempt में जो है 70 टू 95 मार्क्स के बीच में बन रहा था। जैसे कि यार आपको पता है कोई भी 100% कंफर्म एग्जैक्ट मार्क्स नहीं होता है कि हाँ इतने मार्क्स पे इतना परसेंटाइल बन ही जाएगा, है ना, क्योंकि यार हर एक दिन आपका डिफरेंट डिफरेंट शिफ्ट होता है, पेपर का डिफिकल्टी लेवल अलग होता है एंड उसी के बेसिस पे आपका मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल जो है डिपेंड कर रहा होता है ना। तो 91 टू 92 परसेंटाइल First Attempt में 70 टू 95 मार्क्स पे 91 टू 92 परसेंटाइल 2022 में बन रहा था। वहीं पे 2023 की यार बात करें तो 91 टू 92 परसेंटाइल 75 टू 106 मार्क्स के बीच में बन रहा था। ये तो यार सेकेंड Attempt, जब आपका सेकेंड Attempt होगा, लेकिन फिर भी आप लोग सेकेंड Attempt का भी कट ऑफ इसी के थ्रू आप लोग अंदाजा लगा सकते हो कि सेकेंड Attempt में यही सेम 91 टू 92 परसेंटाइल के लिए 2022 में 85 टू 115 मार्क्स के बीच में बन रहा होता है। एंड 2023 की यार अगर जो बात करूँ तो 75 से 106 से आपको इंक्रीज होकर के 85 टू 112, यानी कि यार फर्स्ट Attempt से 10 से 15 मार्क्स आपको ज़्यादा लाना पड़ रहा होता है, जो कि यार यहाँ पे भी क्लियरली आप लोग देख सकते हो, है ना। तो इसी तरीके से यार इसी के रेफरेंस यानी कि 2022-2023 को डेटा को देखते हुए 2024 का यहाँ पे मैंने एक एक्सपेक्टेड मैंने बताया हुआ है कि 2024 में यही सेम 91 टू 92 परसेंटाइल के लिए आपको 80 टू 110 मार्क्स फर्स्ट Attempt में, यानी कि फर्स्ट Attempt में आपको लाना पड़ रहा होगा। यहीं पे सेकेंड Attempt में यही सेम 91 टू 92 परसेंटाइल के लिए 90 टू 120 मार्क्स आपको लाना पड़ रहा होगा, यानी कि इक्यानवे से बानवे परसेंटाइल के लिए, है ना। क्योंकि यार 91 टू 92 परसेंटाइल के बीच में ही आपका 2024 का कट ऑफ जाने वाला है ना। तो ये तो यार एक पता चल गया कि हाँ भैया 91 टू 92 परसेंटाइल के लिए 80 टू 110 मार्क्स हमें लाना ही लाना पड़ेगा। अगर जो आपका ईजी शिफ्ट रहेगा तो 110 मार्क्स की तरफ आपको लाना पड़ेगा। अगर जो बहुत ही ज़्यादा मॉडरेट या फिर डिफिकल्ट शिफ्ट रहता है तो उसके लिए 80 मार्क्स मिनिमम, मतलब 80 मार्क्स तक जो है कट ऑफ जा सकता है ना। अब यार जो है मैं डेली के डेली के बेसिस पे बात कर लेता हूँ, हर एक दिन के बेसिस पे, है ना, जो कि मैं पूरा एकदम से वन बाय वन सभी दिन का डेटा यहाँ पे नोट डाउन करा हुआ है। तो सबसे पहले यार मैं अगर जो बात करूँ टू ट्वेंटी सेवन जनवरी शिफ्ट वन का पेपर मॉडरेट इजी इजी, यानी कि यार ओवरऑल जो है आप लोग पूरा ओवरऑल तीनों सब्जेक्ट को मिला करके बात करें तो आपका इजी शिफ्ट आया हुआ था, है ना। तो इजी शिफ्ट में क्या होता है कि मैक्सिमम मार्क्स जो है आपको लाना पड़ता है कट ऑफ क्लियर करने के लिए। तो इसका एक्सपेक्टेड है कि सत्ताईस जनवरी शिफ्ट वन का जिनका भी पेपर था, अगर जो आपका मार्क्स 95 टू 100 आ रहा है तो आपका जो है कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। वहीं पर फिर से अगेन बात करें कि ट्वेंटी सेवन जनवरी शिफ्ट टू का अगेन मॉडरेट आपका मॉडरेट हो गया, इजी टू मॉडरेट हो गया, इजी हो गया, यानी कि ओवरऑल इजी ही मान सकते हो। तो इसके लिए भी 95 टू 100 मार्क्स। लेकिन यार 29 जनवरी शिफ्ट वन का जो पेपर था मॉडरेट टू टफ, यानी कि मैथमेटिक्स का पेपर यार मॉडरेट से मॉडरेट टू टफ, टफ की तरफ गया। एंड फिजिक्स का पेपर ईजी ही रहा, केमिस्ट्री का पेपर ईजी ही रहा, लेकिन मैथमेटिक्स का थोड़ा सा पेपर और भी ज़्यादा टफ आ गया था 27 जनवरी के रिस्पेक्ट में। तो इसीलिए लगभग आप लोग मान सकते हो कि एग्जैक्ट 95 मार्क्स के अप्रॉक्सीमेट आपका जो है आ रहा है, तो कंफर्म कट ऑफ आपका जो है क्लियर हो जाएगा। उसके बाद फिर 29 जनवरी शिफ्ट टू की बात करें तो मॉडरेट टू टफ आपका मैथमेटिक्स का देखा गया था, इजी इजी आपका केमिस्ट्री एंड फिजिक्स का पेपर आया हुआ था लगभग 95 मार्क्स। लेकिन उसके बाद फिर थर्टी फर्स्ट थर्टी जनवरी शिफ्ट टू का शिफ्ट वन का अगर जो पेपर की बात करें, आपका मैथमेटिक्स का पेपर जो है मॉडरेट आया हुआ था, इजी टू मॉडरेट, यानी कि इजी से देख सकते हो इजी टू मॉडरेट कर दिया गया फिजिक्स का पेपर। एंड उसके बाद फिर केमिस्ट्री का पेपर इजी इजी ही देखा गया। तो 95 से थोड़ा बहुत यानी कि 90 टू 95 मार्क्स के बीच में अगर जो आ रहा है 30 जनवरी शिफ्ट वन का पेपर आपका था, तो इस मार्क्स के बीच में अगर जो आ रहा है 90 टू 95 मार्क्स तो आपका जो है कट ऑफ क्लियर हो पा रहा होगा। वहीं पे 30 जनवरी शिफ्ट टू का जो पेपर है वो मैथमेटिक्स को आपका जो है टफ कर दिया गया, यानी कि मॉडरेट से पहले मॉडरेट टू टफ आया एंड मॉडरेट से मॉडरेट टू टफ से फाइनली देख सकते हो फाइनली फिर मैथमेटिक्स का पेपर हर एक दिन फिर टफ पेपर पूछा गया है ना, यानी कि कैलकुलेशन बहुत ही ज़्यादा लेंदी कर दिया जाता है, यानी कि टाइम कंज्यूमिंग बहुत ही ज़्यादा लग रहा होता है, दो तीन चैप्टर के कंसेप्ट को मिक्स करके क्वेश्चन पूछा जा रहा होता है, जिसके बेसिस पे आपका ओवरऑल जो है पेपर टफ हो जाता है मैथमेटिक्स का, है ना। तो टफ पेपर पूछा गया। वहीं पे फिजिक्स की बात करें इजी टू मॉडरेट एंड उसके बाद फिर आपका इजी केमिस्ट्री का हमेशा मतलब इजी ही पूछा गया है। सिर्फ और सिर्फ थर्टी फर्स्ट जनवरी शिफ्ट वन का जो पेपर था वो easy to moderate difficulty level पूछा गया था केमिस्ट्री का, है ना।
तो इसीलिए ओवरऑल थर्टी जनवरी शिफ्ट टू का भी आपका ओवरऑल यानी कि मॉडरेट पेपर कर सकते हो, इसीलिए मॉडरेट पेपर में 90 मार्क्स के अप्रॉक्सीमेट आपका जो कट ऑफ क्लियर हो पा रहा होगा, यानी कि 90 मार्क्स अगर जो आ जाता है थर्टी जनवरी शिफ्ट टू में तो लगभग 91 टू 92 परसेंटाइल के बीच में आ जाएगा, जिसके बेसिस पे आपका कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। कट ऑफ क्लियर करने का मीनिंग ये होता है कि आप लोग यानी कि JEE mains का कट ऑफ क्लियर कर गए हो एंड JEE advanced के लिए आप एलिजिबल हो हो गए हो, यानी कि JEE advanced के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, JEE advanced के एग्जाम में बैठ सकते हो, लेकिन कट ऑफ सिर्फ क्लियर करोगे यानी कि इतने इतने मार्क्स से सिर्फ आपका आ रहा है, तो इसका मीनिंग ये नहीं हुआ कि आपको है ना NIT college, triple IT college है, ये सब में एडमिशन हो ही जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। इससे आपको मिनिमम 20 टू 25 30 मार्क्स आपको ज़्यादा लाना पड़ेगा, तभी आपको एटलीस्ट चांस रख सकते हो कि हाँ कोई ना कोई आपको एनआईटी कॉलेज मिल पाएगा, है ना। उसी तरीके से थर्टी फर्स्ट जनवरी शिफ्ट वन का आपका मैथमेटिक्स टफ पेपर आया था, मॉडरेट एंड ईजी है, ईजी टू मॉडरेट आपका केमिस्ट्री का भी पेपर आया था, यानी कि सबसे जो टफेस्ट शिफ्ट था, है ना, टफेस्ट शिफ्ट जो सबसे था वो थर्टी फर्स्ट जनवरी शिफ्ट वन का ही पेपर था। तो इसमें यार ये एक्सपेक्टेड चांसेस है कि सबसे जो कम कट ऑफ जाएगा ना, लगभग यानी कि seventy five to eighty five marks है, तब भी आपका जो कट ऑफ क्लियर हो जाएगा, है ना। तो seventy five to eighty five marks के बीच में इसका जो है कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। एंड उसी तरीके से थर्टी फर्स्ट जनवरी फर्स्ट फरवरी के बीच में आप लोग देख सकते हो थर्टी फर्स्ट एंड फर्स्ट का लगभग नाइन्टी मार्क्स अगर जो आ रहा है तो आपका कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। एंड उसके बाद फिर बात करें फर्स्ट फरवरी की शिफ्ट टू की अगर जो बात करें तो फर्स्ट फरवरी का शिफ्ट टू का आप लोग देख सकते हो टफ मैथमेटिक्स टफ आया था, physics easy to moderate and chemistry आपका इजी आया हुआ था, लगभग आपका 90 मार्क्स आ जाता है तब जो है आपका कट ऑफ क्लियर हो जाएगा, है ना। तो ये यार पूरा एकदम से हर एक दिन का मैंने बात कर लिया, हर एक दिन का हर एक शिफ्ट के बारे में आपका जिस भी दिन आपका एग्जाम था, जिस भी शिफ्ट में आपका एग्जाम था, पूरा आप लोग अच्छे से देख सकते हो, आपका इतना इतना मार्क्स ही आपका जो है कट ऑफ क्लियर हो पा रहा होगा, है ना। सो आई होप यार वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को यार एक लाइक जरूर से जरूर कर देना एंड वीडियो एंड आपका अगर जो कुछ अदर टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप मेक श्योर आप लोग कमेंट कर सकते हो। एंड पीडब्ल्यू के यार आप अगर जो अच्छे से चाहते हो कि सेकेंड Attempt में आपका बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन हो सके तो physics wallah की तरफ से जो दो न्यू बैचेज को लॉन्च किया गया है उन सभी बैचेज में इनरोल कर सकते हो, उन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Use my code SONU ताकि आपका जो सेकेंड Attempt में और भी बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन हो सके एंड सेकेंड Attempt में और भी आप लोग अच्छा कर सको, है ना। सो, बाकी बस यार इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आपका कोई भी डाउट है, कोई अदर टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हो, वीडियो में आप कमेंट कर सकते हो, आपका कोई कुछ भी डाउट है। एंड बाकी जब तक कॉलेज में एडमिशन नहीं हो जाता तब तक आपको वीडियो तो खैर मिलता ही रहेगा। सो, बाकी बस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much and bye bye, love you all, thanks much.